प्रश्न बाईस, निम्नलिखित का मान एक धन पूर्णांक के घात के रूप में लिखें। प्रश्न बाईस का पहला, तो प्रश्न है सात का घात तीन गुना नौ का घात तीन, तो ये गुना में है, बिंदु है बीच में, ये इसका मतलब है कि गुना में है। तो सात का घात तीन गुना नौ का घात तीन, तो इसको हम लिख लेंगे सात गुना नौ, सात गुना नौ का घात तीन। तो सात पे भी घात तीन है और नौ पे भी घात तीन है, तो सात गुना नौ यानी दोनों को गुना करके और कोष्टक में बंद करके हम घात तीन दे देंगे, यानी दोनों पे घात तीन इस तरह से दे देंगे, क्योंकि गुना में है और घात दोनों का बराबर है। तो कितना हो जाएगा, तो इसका उत्तर हो गया नौ सते तिरसठ, नौ सते तिरसठ, तिरसठ पे घात तीन, तो इसका उत्तर हो गया तिरसठ पे घात तीन। दूसरा, दूसरा है सात का घात माइनस तीन गुना नौ का घात माइनस तीन, तो यहाँ पे सात का घात कितना है माइनस तीन और नौ पे भी घात है माइनस तीन, तो न-, दोनों पे घात बराबर है माइनस तीन माइनस तीन और गुना में है, क्या है गुना में है, बिंदु दिया हुआ है तो इसका मतलब क्या है गुना में है। तो इसको इस तरह लिख लेंगे सात गुना नौ पे घात माइनस तीन, यानी सात पे भी घात माइनस तीन है और नौ पे भी घात माइनस तीन है, गुना में है तो सात गुना नौ और कोष्टक में करके घात माइनस तीन दे देंगे, यानी दोनों पे घात माइनस तीन गुना करके। तो कितना हो जाएगा इसका उत्तर, तो इसका उत्तर हो जाएगा नौ सते तिरसठ, तो तिरसठ का घात माइनस तीन, तो इसका उत्तर हो गया तिरसठ पे घात माइनस तीन।
प्रश्न तीन, तो प्रश्न तीन में है सत्रह का घात दो गुना सत्रह पे घात पाँच। तो प्रश्न क्या है, सत्रह पे घात दो गुना सत्रह पे घात पाँच, तो गुना में है सत्रह पे घात दो गुना सत्रह पे घात पाँच है, तो गुना में है और आधार बराबर है, ये यहाँ भी सत्रह है और यहाँ भी सत्रह है, दोनों का आधार बराबर है, घात अलग अलग है। तो इस तरह रहने पे क्या करते हैं, घात को जोड़ देते हैं। तो सत्रह का घात हो जाएगा दो जोड़ पाँच, यानी इसका उत्तर क्या हो गया, इसका उत्तर हो जाएगा सत्रह का घात दो और पाँच को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सात। तो इसका उत्तर कितना हो जाएगा, सत्रह का घात सात, सत्रह का घात सात। तो इस तरह इसको हल करेंगे। प्रश्न चार, तो प्रश्न चार में है सत्रह का घात दो गुना सत्रह का घात माइनस पाँच, सत्रह का घात दो गुना सत्रह का घात माइनस पाँच, तो गुना में है सत्रह का घात दो गुना सत्रह का घात माइनस पाँच, यानी गुना में है दोनों, तो आधार बराबर है, सत्रह यहाँ भी है सत्रह यहाँ भी है, तो दोनों का आधार बराबर है, घात अलग अलग है और गुना में है, तो क्या करते हैं, घात को जोड़ देते हैं। तो सत्रह का घात हो जाएगा दो प्लस माइनस पाँच, सत्रह का घात क्या हो जाएगा, दो प्लस माइनस पाँच, यानी जोड़ेंगे दो और माइनस पाँच को जोड़ देंगे तो दो प्लस माइनस पाँच तो कितना हो जाएगा, तो सत्रह का घात दो प्लस माइनस पाँच, यानी प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस, प्लस माइनस माइनस कोष्टक हटाएंगे तो, और यहाँ पे पाँच लिख देंगे, यानी दो माइनस पाँच हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस होता है, तो कितना हो जाएगा सत्रह का घात दो में से पाँच को घटाएंगे तो पाँच में से दो घटाएंगे तो तीन, और पाँच दो से बड़ा है, पाँच क्या है दो से बड़ा है और बड़ा संख्या के साथ माइनस का चिन्ह है तो यहाँ माइनस का चिन्ह दे देंगे, यानी सत्रह का घात माइनस तीन, इसका उत्तर हो जाएगा सत्रह का घात माइनस तीन।
प्रश्न पाँच, तो पाँच में है पाँच का घात दो और पूरा पे घात है सात। इस तरह से प्रश्न दिया हुआ है। तो इसका मान एक धन पूर्णांक के घात के रूप में लिखना है। तो पाँच का घात दो है और पूरा पे घात क्या है, सात है। तो घात पे घात जब हो, देखिए पाँच का घात दो है और पूरा पे घात सात है, यानी घात पे जब घात हो तो क्या करते हैं, घात को गुना कर लेते हैं, यानी पाँच का घात दो गुना सात क्या हो जाएगा, पाँच का घात दो गुना सात यानी कितना हो गया, पाँच का घात चौदह। इसका उत्तर हो जाएगा पाँच का घात चौदह। प्रश्न छः, प्रश्न छः में है पाँच का घात दो और पूरा पे घात है माइनस सात। पाँच का घात दो और पूरा पे घात है माइनस सात, तो इसका उत्तर क्या होगा, तो पाँच का घात दो है और पूरा पे घात है माइनस सात, तो यहाँ पे भी घात पे घात है, तो क्या करेंगे, घात को गुना कर देंगे, यानी पाँच का घात दो गुना माइनस सात, पाँच का घात दो गुना माइनस सात, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा, पाँच का घात माइनस चौदह। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, पाँच का घात माइनस चौदह। प्रश्न सात, तो प्रश्न सात में है तेईस का घात दस, तेईस का घात दस बटा तेईस। तो प्रश्न है तेईस का घात दस बटा तेईस का घात सात, तो बटा में है यानी भागा देना है, भाग देना है इसको, तेईस का घात दस को तेईस का घात सात से भाग देना है, ठीक है। तो आधार बराबर है, जैसे तेईस यहाँ भी है तेईस यहाँ भी है, घात अलग अलग है और भाग में है, तो क्या करेंगे, घात को घटा लेंगे, घात को घटा लेंगे, यानी तेईस का घात हो जाएगा दस माइनस सात, यानी जिससे तेईस का घात सात से भाग देना है तेईस का घात दस को, तो दस में से सात को घटा लेंगे घात को, तो इसका उत्तर कितना आ जाएगा? इसका उत्तर आ जाएगा तेईस का घात तीन, दस में से सात गया तीन, यानी तेईस का घात तीन इसका उत्तर होगा। प्रश्न आठ, प्रश्न आठ में है तेईस का घात माइनस दस, तेईस का घात माइनस दस बटा तेईस का घात सात। तो प्रश्न क्या है, तेईस का घात माइनस दस और है तेईस का घात सात। तो तेईस का घात माइनस दस को तेईस का घात सात से भाग देना है, ठीक है। तो जब भाग में हो और आधार बराबर है, देखिए तेईस यहाँ भी है तेईस यहाँ भी है, घात अलग अलग है, तो क्या करते हैं, घात को घटा लेते हैं, तो हो जाएगा तेईस का घात माइनस दस और सात को घटा लेंगे, यानी जिससे भाग देना है उसको घटा लेते हैं। तो किससे भाग देना है, तेईस का घात सात से भाग देना है, तो माइनस दस में सात को घटा लेंगे, तो माइनस दस घटाओ सात, यानी सात को घटा लेंगे तो माइनस दस माइनस सात हो गया, तो इसका उत्तर हो जाएगा तेईस का घात माइनस दस और माइनस सात कितना हो जाएगा, दस सात सत्रह, यानी माइनस सत्रह। तो तेईस का घात माइनस सत्रह इसका उत्तर होगा। इसका उत्तर कितना होगा, माइनस सत्रह, तेईस का घात माइनस सत्रह। तो इस तरह से प्रश्न बाईस हल करेंगे।